Welcome back. Wordology 49. The culprit was hacked to death with axes. Culprit का मतलब होता है दोषी, हैक्ड मतलब होता है कोई धारदार चीज से प्रहार करके मार देना। The culprit was hacked to death with axes, यहाँ पे एक टर्म है हैक टू डेथ, मतलब इस तरह से प्रहार करना कि उसे मौत के घाट उतार देना। तो कुल्हाड़ी से प्रहार करके दोषी को मार दिया गया था। To hack means to cut with strong, rough, violent strokes using a sharp tool. Hack का मतलब होता है कि किसी तेज, रूखे, हिंसक प्रहार करके, किसी तेज औजार का प्रयोग करके किसी चीज को काट देना। This new manner of putting a culprit to death was a shift from the hackneyed hanging. ये जो नया मेथड हुआ दोषी को मौत के घाट उतारने का, यह एक बदलाव है हैकनीड हैंगिंग से, लटका करके जो आमतौर पे हैकनीड मीन्स होता है साधारण मध्यम स्तर का, जो साधारण तरह का जो पनिशमेंट होता था कि किसी को अगर मौत की सज़ा देनी है तो उसे क्या किया जाता था, हैंगिंग कर दिया जाता था और वो हैंग टिल डेथ कर दिया जाता था, तब तक लटकाया रहता था जब तक कि उसकी मौत न हो जाए। तो ये एक आम तरीका था, तो आम साधारण के लिए यूज करते हैं हैकनीड। तो ये जो नया मेथड अपनाया गया मौत के घाट उतारने का, यह एक बदलाव था लटकाकर मारने के आम तरीके से। That which is hackneyed fails to impress because it has been used, seen or heard many times before. अगर कोई भी चीज़ हैकनीड होता है तो यह किसी को, चूँकि अति साधारण होता है, जिसकी वजह से यह किसी को इम्प्रेस नहीं कर पाता है। फेल्स टू इम्प्रेस मतलब किसी को प्रभावित करने में, किसी को, किसी के ऊपर प्रभाव डालने में असफल रहता है। क्यों? क्योंकि ऐसा, प्रयोग ऐसा किया जाता रहा है, ऐसा देखा जाता रहा है, ऐसा सुना जाता रहा है बहुत बार इससे पहले भी। तो कोई भी चीज़ जो बहुत बार होता है तो बहुत ज़्यादा लोगों को इम्प्रेस नहीं कर पाता है, बहुत ज़्यादा लोगों में इंटरेस्ट पैदा नहीं कर पाता है। The practice of sentencing criminals to death should however be abolished. ये जो रिवाज है अपराधी को सजा देने का, जिसमें कि जान से मार दिया जाता है, हालांकि इसे ख़त्म कर दिया जाना चाहिए। The practice of sentencing, यहाँ पे एक ध्यान देने वाली थी, यहाँ सेंटेंस का मतलब वाक्य नहीं है, यहाँ पे सेंटेंस मतलब होता है सज़ा देना और प्रैक्टिस मतलब रिवाज। तो कहता है ये जो प्रैक्टिस है, ये जो रिवाज है अपराधी को मौत की घाट उतारने का, मौत देने का, हालांकि इसे ख़त्म कर दिया जाना चाहिए, एबॉलिश्ड मीन्स पूरी तरह से ख़त्म कर दिया जाना चाहिए। आफ्टर ऑल, सबसे बड़ी बात है, who are we to send humans to Hades, आखिर हम कौन होते हैं मानव को पाताल लोक में पहुंचाने वाले। ऐसा माना जाता था, माना जाता है कि मरने के बाद जो बुरी आत्मा है वो पताल में चली जाती है और अच्छी आत्मा स्वर्ग में चली जाती है। तो कहते हैं कि आखिर स्वर्ग में या नरक में हम भेजने वाले कौन होते हैं। इन ग्रीक माइथोलॉजी, ग्रीक की जो पौराणिक ग्रंथ है उसके हिसाब से Hades was a place under the earth where people souls went after they had died. उसमें माना जाता था कि लोगों की जो आत्मा है मरने के बाद धरती के अंदर एक ऐसी जगह है जहां चली जाती है, जिसे हम लोग हिंदी में पताल लोक कहते हैं। तो उसी को वो क्या कहते थे, ग्रीक माइथोलॉजी में हेड्स कहते थे। It is not easy to drive along a hilly road, particularly because of hairpin bends. आसान नहीं है पहाड़ी वाले सड़कों पे गाड़ी चलाना, खास करके जब वहाँ पे हेयर पिन बेंड्स हो तो। हेयर पिन बेंड्स हो तो यहाँ हेयर पिन कैसा होता है आप देखोगे, हेयर पिन ऐसे मुड़ा रहता है, क्लिप जिसको बाल में लगाते हैं, बाल को फंसाते हैं इसमें। तो कहता है बेंड्स, तो कहता है कि अगर कहीं की सड़कें एकदम इस तरह से हेयर पिन बेंड्स हो, इस तरह से मुड़ा हो जैसे लग रहा हो कि बाल में जो पिन लगाते हैं उसकी तरह से मुड़ा हुआ हो, तो वहाँ पे पहाड़ी एरिया में गाड़ी चलाना, ड्राइव करना बहुत मुश्किल होता है। What is a hair pin? Hair pin क्या होता है? It is a pin made of wire bent into a U shape to hold long hair in position on the head. Hair pin एक पिन होता है जो यू शेप में, यू आकार में मुड़ा हुआ होता है और उसका प्रयोग किया जाता है सर में बालों को एक निश्चित स्थिति में रखने के लिए। So a hair pin bend is a very sharp U shaped curve in a road. तो हेयर पिन बेंड का मतलब यहाँ हुआ कि बहुत तीक्ष्ण यू आकार का मुड़ा हुआ होना, कर्व होना मतलब मुड़ा हुआ होना, मोड़ होना सड़क पे। As when going up a steep hill, खास करके जो बहुत ढालुआ, जो स्टीप, बहुत तीक्ष्ण ढालुआ जो पठार पहाड़ होता है, तो वहाँ पे इस तरह की हेयर पिन बेंड्स होता है। इसके पीछे कारण होता है, देखो जैसे मान लो कि पहाड़ यहाँ है, तो अब ऐसी सड़कें तो बनाई नहीं जा सकती है, तो सड़कें कैसे बनाई जाती है? ऐसे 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 ऐसे, ताकि हल्की चढ़ाई करते करते फिर धीरे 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 ऊपर तक चढ़ाई जा सके। तो यहाँ पर जो दो पार्ट में होता है, जो देखो एक तो ये एरिया, एक ये एरिया, तो इस दोनों तरफ क्या होता है, हेयर पिन बेंड्स होता है। Driving smartly at hairpin bends is the hallmark of good driving. बहुत अच्छे तरीके से अगर आप हेयर पिन बेंड्स वाले रास्ते में अगर आप गाड़ी चला लेते हैं तो ये आपकी गाड़ी चलाने की गुणवत्ता की पहचान है। हॉल मार्क्स मतलब क्या होता है कि गुणवत्ता की पहचान का चिन्ह होना, क्वालिटी वेरी टिपिकल। मतलब आप जनरली देखते होंगे जो अच्छी किताब होती है या कंपनी के जो ओरिजिनल चीज़ होता है उसमें कहते हैं कि हॉल मार्क देख करके ही परचेज करिए, मतलब वो दर्शाता है कि ये चीज़ ओरिजिनल है। इनफैक्ट वास्तव में we had to postpone our trip to Darjeeling this year because we are we were hamstrung by lack of drivers. In fact वास्तव में we had to postpone, postpone means होता है स्थगित कर देना। We had to postpone our trip to Darjeeling, हमारा जी हमारी जो ट्रिप थी दार्जिलिंग के लिए उसे हमें पोस्टपोन कर देना पड़ा इस साल, क्योंकि ड्राइवर की कमी के कारण हम बाधित हो गए, हम पंगु बन गए, हम कुछ कर नहीं सकते थे, हमें पहाड़ी पे जाना था, ड्राइवर नहीं था तो हम पंगु बने। हैमस्ट्रंग का मतलब होता है पंगु हो जाना, मतलब अब आप कुछ कर ही नहीं सकते हैं। अब पंगु क्या होता है? क्रिपल्ड हो जाना, अपंग हो जाना। अब जो पंग, अब, अब गाड़ी ही आपका हाथ पैर है जाने के लिए और गाड़ी के ड्राइवर नहीं है, तो आप क्या हो गए, आपके हाथ पैर काम नहीं कर रहे, मतलब क्या कि आप पंगु हो गए, आप चल नहीं सकते हैं। If something hamstrings, जिसका सिनोनिम्स क्रिपल्स होता है, you it makes it very difficult for you to take any action. अगर कोई भी चीज़ आपको हैमस्ट्रिंग्स कर देता है, मतलब क्रिपल्स कर देता है, पंगु बना देता है, दोनों का मीनिंग हो गया पंगु बना देना, अपंग बना देना, तो it makes it very difficult for you to take any action. तो यह ऐसी स्थिति पैदा कर देता है जिसमें कि आप कोई एक्शन नहीं ले सकते, कोई कदम नहीं उठा सकते हैं। You are made ineffective और पावरलेस, इसकी वजह से आप असर बेअसर हो जाते हैं या आपके पास कोई ताकत नहीं रहती है कि आप कुछ कर सकें। क्रेडिट कार्ड्स आर हैंडी. देखो हैंडी ऐसा वर्ड होता है जिसको हैंडी मीन्स जिसका इस्तेमाल करना बहुत आसान हो, जो आसानी से मिल जाए। तो क्रेडिट कार्ड्स आर हैंडी मतलब क्रेडिट कार्ड्स बहुत ही उपयोगी होता है और आसान तरीका है यूज करने का। You are spared the trouble of carrying large sums of cash, मतलब आपको बड़ी रकम साथ ढोने की जरूरत नहीं पड़ती है, इससे आपको छुटकारा मिल जाता है। देखो यहाँ सुंदर यूज है स्पेयर्ड का, स्पेयर्ड मतलब आपको छुटकारा मिल जाना, फ्री हो जाना। तो you are spared the trouble of carrying large sums of cash. Large sums मतलब नकद बड़ी मात्रा में ढोने की जो समस्या है, ढोने की जो परेशानी है, इससे आप मुक्त हो आते हैं। That does not mean you should not carry cash at all. इसका मतलब ये नहीं है कि आपको कैश बिल्कुल ही नहीं रखना है या कैश आपको नहीं लेके चलना चाहिए। Cash does come in handy at several places where credit cards are refused. तो कहता है ऐसी बहुत जगह होता है जहाँ क्रेडिट कार्ड्स एक्सेप्ट नहीं किए जाते हैं या वहाँ पे ऐसी सुविधा नहीं होती है क्रेडिट कार्ड्स के एक्सेप्ट किए जाने की, तो वहाँ पर बड़े काम आता है कैश। तो कम इन हैंडी मतलब होता है बड़े काम आना, बहुत ज़्यादा उपयोगी होना। If something comes in handy it is useful in a particular situation. अगर कोई भी चीज़ हैंडी होता है तो इसका मतलब होता है कि किसी खास स्थिति में यह काफ़ी उपयोगी रहा हो। Besides besides you might have to give money to your hangers on. Hangers on क्या होता है, जब कोई देखोगे कि कोई बड़ा आदमी आता है तो छोटे गरीब लोग उसके आगे पीछे लग जाते हैं, तो उसे उम्मीद रहती है कि वो बड़े आदमी है, कुछ शायद हेल्प कर दे या कभी फ्यूचर में कोई फ़ायदा हो जाए। तो ऐसे लोग जो उसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, उसके बहुत नज़दीकी होना चाहते हैं, तो they are called hangers on. Besides besides you might have to give money to your hangers on. तो कहते हैं हो सकता है कि आपके आसपास के लोग हैं उनको आपको पैसा देना पड़े, तो उन्हें तो आप क्रेडिट कार्ड से देंगे नहीं, उन्हें क्या देंगे, कैश ही देंगे। For that you need cash, जिसके लिए आपको कैश की जरूरत पड़ेगी। A hanger on is one, hanger on वह व्यक्ति होता है who tries to be friendly with a richer or more important person, specially in order to gain an advantage for oneself. Hanger on ऐसा व्यक्ति होता है जो कोशिश करता है अमीर लोग या ज़्यादा महत्वपूर्ण व्यक्ति है उसके साथ ज़्यादा दोस्ताना व्यवहार करने का, खास करके उनके उद्देश्य यह होता है ताकि उनसे फ़ायदा उठाया जा सके। If you wake up with a hangover, देखो हैंगओवर क्या होता है, खास करके जैसे रात को दारू पी लिया तो सवेरे थोड़ा सा सुस्त फील करता है व्यक्ति, थोड़ा सा अलग सा फील करता है। तो वो क्या होता है कि उस रात के जो वाइन लिया था उसका असर रहता है अभी, तो किसी भी चीज़ का असर जो बाद में रहता है that is called hangover. If you wake up with a hangover you feel sick and have a headache because you have drunk a lot of alcohol the night before. कहते हैं कि अगर आप हैंगओवर से उठते हैं, मतलब रात को दारू पिया था, सुबह में उठते हैं तो आपको थोड़ा सा सिक, बीमार सा फील होता है, थोड़ा सा सर दर्द होता है। क्यों? क्योंकि रात को आपने, मतलब पिछली रात को आपने क्या किया था, बहुत ज़्यादा अल्कोहल ले लिया था, पी लिया था, मतलब बहुत ज़्यादा शराब पी लिया था।
फिगरेटिवली, तुलनात्मक रूप से बात करें, a hangover is a condition or effect resulting from the past. तो इसका फिगरेटिव यूज अगर हम करें तो इसका मतलब हो गया कि पास्ट का जो वर्तमान में असर होता है तो उसको भी हम कह देंगे हैंगओवर। क्यों? क्योंकि पीने के बाद जो असर होता है that is exactly literally called hangover. तो इस तरह से फिगरेटिवली क्या हो गया, the impact of the result of the past. Okay, तो figuratively speaking a hangover is a condition or effect resulting from the past. Hangover का मतलब यह हो गया कि ऐसी स्थिति या ऐसा परिणाम जो पास्ट की वजह से होकर आया है, जो पास्ट से निकल के आया है। It is an idea or way of behaving which people use to have in the past. मतलब यह हुआ कि ऐसा व्यवहार है जैसा या ऐसी सोच है जैसा कि पहले लोगों की थी और वही अभी भी चलती आ रही है, तो हम कह सकते हैं कि ऐसी सोच क्या है, यह एक हैंगओवर है पास्ट का। But which people no longer generally have. तो ऐसा हैंगओवर खास करके तब यूज किया जाता है जैसे जनरली बहुत कम लोगों पे है, लेकिन कुछ ही लोगों पे ऐसा अभी भी असर है। Having servants is a hangover from the feudal era. नौकरों को रखना वास्तव में ये सामंतवादी जमाना, फ्यूडल मतलब सामंतवादी, ईरा मतलब जमाना, युग, जो सामंतवादी जमाना था उसी का हैंगओवर है। चूंकि सामंतवादी लोग क्या करते, सामंत लोग क्या करते थे, बहुत सारे नौकर चाकर रखते थे। तो आज भी कुछ लोगों को नौकर्स अपने पर्सनल सेवा के लिए नौकर्स रखने की जो आदत हो गई है, तो ये वास्तव में एक फ्यूडल ईरा का ही हैंगओवर है, प्रभाव है, असर है। The town grew in a haphazard way. यहाँ एक महत्वपूर्ण वर्ड है हैफाजर्ड। हैफाजर्ड में होता है बेतरतीब। बेतरतीब का मतलब क्या होता है, अस्त व्यस्त तरीके से, कोई प्लानिंग नहीं हो, कोई निश्चित नियम का पालन नहीं किया जा सके। जैसे मान लो कि मैं कहता हूँ कि आप इस रूम में सो जाओ, ठीक है, तो एक आया, एक नॉर्थ की तरफ हेड करके सो गया, एक साउथ की तरफ कर गया, एक उधर इधर जहाँ था सो गया। तो हम इसको क्या कहेंगे, they are sleeping in a haphazard way, मतलब अस्त व्यस्त तरीके से, बेतरतीब तरीके से, कोई ढंग से नहीं किया। तो the town grew in a haphazard way, शहर एक अस्त व्यस्त तरीके से बढ़ा। If you describe something as a haphazard, you are critical of it because it is not at all organized or organized according to a plan. अगर आप किसी चीज़ को हैफाजर्ड कहते हैं तो आप इसका मतलब इसकी आलोचना करते हैं, क्योंकि यह बिल्कुल ही संगठित नहीं है, बिल्कुल ही जिस तरह से योजना थी, जिस तरह की प्लानिंग थी, उसके हिसाब से संगठित नहीं किया, ये बनाया नहीं गया है। The hapless, hapless means होता है अभागा। अभागा मतलब क्या होता है, जिसका लक खराब हो, बैड लक।
The hapless townspeople have therefore to face problems of sanitation. Sanitation का मतलब होता है साफ सफाई। तो जिसकी वजह से क्या हुआ कि ये जो बैड लक वाले लोग थे, जो टाउन के लोग, उन्हें साफ सफाई की समस्याओं से दो चार होना पड़ा, समस्याओं को फेस करना पड़ा। इनफैक्ट वास्तव में people rush to the town hard on the heels of the severe drought. देखो एक फ्रेज है यहाँ पे, hard on the heels of, this phrase is very important for SSC। मतलब जस्ट हार्ड ऑन हिल्स मतलब के पीछे, मतलब जस्ट उसके बाद होते ही कोई चीज़। और ख़ास करके एक और फ्रेज हिंदी इसका ही हो सकता है, मारा मारा फिरना, मतलब कोई चीज़ की वजह से परेशानी में पड़ने पड़े होने की वजह से। तो in fact people rush to the town, वास्तव में the severe drought, यहाँ पे सीवियर वर्ड है, सीवियर मतलब होता है तीक्ष्ण, ड्राउट मतलब सूखा। तो बहुत तीक्ष्ण सूखा पड़ा तो लोग परेशान थे, मारा मारा फिर रहे थे। तो सूखा के जस्ट बाद क्या हुआ, लोग अस्त व्यस्त तरीके से टाउन की तरफ भागना शुरू कर दिए। रस्ट टू द टाउन मतलब टाउन की तरफ तेजी से जाना। And suddenly the population swelled. देखो यहाँ पे ब्यूटीफुल यूज है स्वेल। स्वेल मतलब क्या होता है, फूलना, स्वेलिंग, स्वेलिंग आया था ना बॉडी में, मतलब सूजन हुआ था, फूल जाता है। तो जिसकी वजह से क्या हुआ कि जो शहर की जनसंख्या थी वो फूल गया, मतलब बड़ा हो गया, फैल गया। People settled wherever they found land vacant. लोग को जहाँ कहीं भी जगह खाली मिला, वैकेंट मीन्स खाली, इसी से वैकेंट से ही वैकेंसी बनती है, रिक्त स्थान। तो कहते हैं लोगों को जहाँ कहीं रिक्त स्थान मिला, जहाँ कहीं खाली जगह मिला, लोग वहाँ जाके बस गए। Reorganising the town would now need a hard nosed approach. कहते हैं कि अब, अब वो लोग जहाँ तहाँ बैठ गए, अब फिर से जहाँ तहाँ घर बना लिया, बैठ गए, रह गए, झुग्गी झोपड़ी सारा बसा लिया उन्होंने, या फिर कुछ लोगों ने ज़मीन खरीद के बना लिया। अब उनको रीऑर्गेनाइज करना, शहर को पुनः संगठित करना, पूरा व्यवस्थित करना, करने के लिए बहुत टफ तरीका अपनाना पड़ेगा। ये हार्ड नोज्ड अप्रोच, ये हार्ड नोज अप्रोच मतलब होता है एक वास्तविक कदम उठाना जिसमें बहुत ज़्यादा कठोर बनने की जरूरत पड़ सकती है, प्रैक्टिकल मतलब व्यवहारिक निर्णय लेने की जरूरत पड़ सकती है। तो कहता है reorganising the town would now need a hard nosed approach. शहर को पुनः बसाने के लिए, पुनः संगठित करने के लिए जो तरीका अपनाना पड़ा है, अप्रोच मतलब होता है तरीका, ठीक है, पहुंच भी होता है अप्रोच मतलब। तो कहता है ये जो तरीका अपनाना पड़ेगा तो ये बहुत ही रियलिस्टिक होना पड़ेगा, बहुत ही कठिन निर्णय लेने पड़ सकते हैं, कठोर निर्णय लेने पड़ सकते हैं। If you are a hard nosed, अगर आप हार्ड नोज्ड है, यू आर टफ, तो आप बड़ी रूखे हैं, सख्त है, एंड रियलिस्टिक, वास्तविक है, मतलब कि आप में इमोशन नहीं है, जो लेना है निर्णय तो लेना है।
You take decisions on practical grounds, आप व्यवहारिक आधारों पे निर्णय लेते हैं, रैदर देन इमोशनल वंस, बजाय इसके कि भावनात्मक। आप भावनात्मक निर्णय नहीं लेते हैं, आप क्या लेते हैं, आप प्रैक्टिकल लेते हैं, मतलब इमोशंस आप में नहीं रहती है। You are extremely determined in getting what you want, अर्थात आपको जो भी चाहिए उसको पाने के लिए आप एकदम अत्यधिक दृढ़ निश्चयी रहते हैं। तो डिटरमिन्ड मीन्स दृढ़ निश्चयी। हाउएवर, किंतु, there is one thing good about the town, लेकिन शहर को लेकर के, शहर के बारे में एक अच्छी बात है, the people there live in harmony, शहर में लोग बड़े सौहार्द से रहते हैं। हारमोनी का मतलब होता है मिलजुल करके रहना, खुशीपूर्वक रहना, आ, प्यार से रहना। The people live there in harmony, लोग वहाँ शहर में प्यार से रहते हैं। Harmony is the pleasant combination of different notes of music played at the same time. देखो हारमोनी वर्ड बेसिकली म्यूजिक से लिया गया है कि जिस तरह से म्यूजिक बनाया जाता है, जब म्यूजिक बनाया जाता है तो अलग-अलग संगीत को, अलग-अलग म्यूजिक को क्या किया जाता है, एक साथ कंबाइंड किया जाता है ताकि अच्छे संगीत निकल सके। तो ये जो सुखद कॉम्बिनेशन होता है दैट इज कॉल्ड हारमोनी। तो जब इसको जब हम फिगरेटिवली यूज करते हैं, आदमी से जब प्यार से कोई मिलता जुलता है, मिलजुल करके सौहार्दपूर्ण तरीके से रहता है, तो यहाँ भी हम लोग हारमोनी कहते हैं। तो यहाँ देखिए कैसे हारमोनी को डिफाइन किया गया। Harmony is the pleasant combination of different notes. Notes मतलब लय, अलग-अलग लयों के, जो संगीत के अलग-अलग जो लय है उसको क्या किया जाता है, एक बड़ी खुशनुमा तरीके से मिला दिया जाता है, हाँ, और उस सबको एक साथ प्ले किया जाता है। If people live in harmony, अगर लोग हारमोनी के साथ रहते हैं, प्यार से रहते हैं, सौहार्द से रहते हैं, विथ वन अनदर, एक दूसरे के साथ, they are in a state of peaceful agreement and cooperation. तो वो क्या करते हैं, बड़े ही शांति प्रिय तरीके से और बड़े एक दूसरे के सहयोगात्मक तरीके की स्थिति में रहते हैं। ए स्टेट ऑफ मतलब की स्थिति में, पीसफुल मतलब शांतिप्रिय, एग्रीमेंट मतलब सहमति, एंड कोऑपरेशन मतलब सहयोग। But then the hassles of bringing about a change will be there, लेकिन तभी एक परेशानी आ जाएगी। हैसल्स मतलब होता है परेशानी, टेंशन, ठीक है, कहता है but then the hassles of bringing about a change will be there, लेकिन तभी उसमें अगर कोई परिवर्तन करना होगा तो एक, एक परेशानी उत्पन्न हो जाएगी। और hassle is a situation, hassle एक ऐसी स्थिति होती है दैट इज डिफिकल्ट, वो बड़ा मुश्किल होता है, एंड इन्वॉल्व्स प्रॉब्लम्स, और उसमें समस्याएं शामिल होती है, काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है, और आर्गूमेंट्स विद पीपल, और हो सकता है कि लोगों से काफ़ी बहस करनी पड़ जाए। So that's all, thank you very much.